छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार में इस वक्त हम मौजूद हैं। यही वो कलेक्ट्रेट परिसर है जिसे satnami samaj के प्रदर्शनकारियों ने आग के हवाले कर दिया। ये संयुक्त कार्यालय है, मैं दिखाना चाहता हूँ उस तरफ वो कलेक्ट्रेट परिसर की बिल्डिंग है और यहाँ पे जो है पुलिस अधीक्षक का कार्यालय है। यहीं पर जो है satnami samaj के जो है हजारों लोग पहुँचे। वो अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर पहुँचे थे कि जिस तरह से उनके धार्मिक स्थल पर तोड़फोड़ हुई उसकी उच्च स्तरीय जाँच होनी चाहिए और उसी मामले को लेकर लगातार वो आवाज़ उठा रहे थे। लेकिन जो है उन्होंने ज्ञापन दिया था कि इस पूरे मामले पे उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। अभी तक कोई जांच नहीं हो रही थी, जिसको लेकर यहाँ वो पहुँचे। और ये देखिए तस्वीरें देख लीजिए कि किस तरह से उन्होंने यहाँ पर जो मोटरसाइकिलें रखी हुई थी कलेक्ट्रेट परिसर में उसे आग के हवाले किया और आग जो है इस तरह से फैली कि पूरा कलेक्टर का ये जो बिल्डिंग है ये पूरी तरह जलकर खाक हो गया। तस्वीरें दिखाना चाहता हूँ, कैमरा पर्सन होरीलाल आगे आते जाओ और दिखाओ कि ये देखिए ये ये खुद पुलिस अधीक्षक का कार्यालय है जिनके ऊपर जिम्मेदारी होती है जिले को संभालने की। और यहाँ पर जो है इस कलेक्ट्रेट परिसर एसपी ऑफिस को भी तोड़फोड़ कर दिया गया। ये देखिए पूरे यहाँ पर ग्लासेस लगे हुए थे, इन पे पहले तोड़फोड़ की गई। इसके बाद जो है यहाँ पर जो मोटरसाइकिलें रखी हुई थी उनमें तोड़फोड़ किया गया और यहाँ पर जो कारें रखी हुई थी उनमें भी तोड़फोड़ की गई। ये आ, मैं अंदर आ रहा हूँ और ये देखिए यहाँ पर ये ये देखिए पूरा यहाँ पर देखिए कि किस तरह से पूरा यहाँ पर जो है आ, आग के हवाले कर दिया। इसके अलावा आते जाइए, यहाँ पर काफ़ी जो है अभी भी कई जगहों पे ऐसा बताया जा रहा है आग फैली हुई है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ ये देख सकते हैं, फायर ब्रिगेड की तमाम गाड़ियाँ यहाँ पर पहुंची हुई हैं। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख सकते हैं ABP NEWS पर कि ये फायर ब्रिगेड की गाड़ियां यहाँ पर पहुंची हुई है। और यही वो बिल्डिंग है कलेक्टर एसपी का संयुक्त कार्यालय, जिसे satnami samaj के लोगों ने आग के हवाले कर दिया, प्रदर्शनकारियों ने आग के हवाले कर दिया। satnami samaj के लोग दशहरा मैदान पहुंचे हुए थे अपनी मांगों को लेके कि उनके जो गिरौदपुरी में जैत खंभ है और जो धार्मिक स्थल उनका माना जाता है उसमें तोड़फोड़ हुई थी। उस मामले पर लेकर वो जो लोग हैं वो उच्च स्तरीय जांच कराना चाहते थे कि उस पूरे मामले पे उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। लेकिन आ, उन लोगों का आरोप है कि लगातार इस पर जो है प्रशासन जो है किसी तरह से जो है सख्त रवैया नहीं अपना रहा था, जिसके बाद वो प्रदर्शनकारी दशहरा मैदान से कलेक्ट्रेट पहुंचे। और यहाँ पर बड़ी प्रशासनिक चूक भी मानी जा रही है क्योंकि वो लोग जो है दो से तीन हज़ार की संख्या में थे, वो लोग यहाँ पर पहुंचे। उस वक्त जो है उतने फोर्सेस आखिर क्यों नहीं तैनात किए थे। हालांकि एहतियातन के तौर पे बैरिकेटिंग थी, फोर्सेस तैयार थे वहाँ पर, लेकिन जो है प्रशासनिक चूक इसलिए क्योंकि वहाँ पर जो है तीन से चार हज़ार की संख्या में जब प्रदर्शनकारी पहुँचे थे, जिसकी जानकारी कहीं ना कहीं जो है प्रशासन को नहीं थी और इंटेलिजेंस फेलियर ये माना जा रहा है। ये देखिए ये कलेक्ट्रेट परिसर है, ये यहाँ पर जो भी कर्मचारी थे, जो लोग आए थे कलेक्ट्रेट परिसर में, साथ ही जो है एसपी दफ्तर में, उनकी गाड़ियाँ यहाँ पर जला दी गई है। पूरी तरह से गाड़ियाँ ये जलकर खाक हो गई। होरीलाल तस्वीरें इधर दिखाते चलो, ये देख सकते हैं ये यहाँ पर जो है तमाम जो गाड़ियाँ हैं वो जो है आग के हवाले कर दी गई हैं। इसके अलावा ये देखिए ये कार यहाँ पर यहाँ पर ये गाड़ी थी, इस गाड़ी को भी आग के हवाले कर दिया गया है। ये देखिए, इसी परिसर में ये जो पार्किंग थी, यहाँ पर ये देखिए आग में अभी भी लगी हुई है, कार में जो है आग लगी हुई है अभी भी, वो धुआं जल रहा है अभी भी। और इसके अलावा जो है इस परिसर में जितनी भी गाड़ियां थी उसे जो है आग के हवाले कर दिया गया। ये देखिए तस्वीरें देखिए, satnami samaj के लोगों का प्रदर्शन इतना उग्र था कि कलेक्ट्रेट परिसर में ही यहाँ पर ये देखिए कुटुंब न्यायालय है और यहाँ पर भी जो है लोग पहुँचे हुए थे, साथ ही जो है आ, उनकी गाड़ियाँ यहाँ पर रखी हुई थी, उनको भी आग के हवाले कर दिया गया है। ये देखिए, ये तमाम जो कारें हैं यहाँ पर रखी हुई थी और इनको जो है आग के हवाले कर दिया गया है। ये देखिए, ये होरीलाल इधर दिखाओ, तस्वीरें दिखाओ। ये देखिए, ये ये गाड़ी, ये गाड़ी इनको आग के हवाले कर दिया गया है और अभी भी जो है धुआं इन गाड़ियों में है। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पर तमाम जो मोटरसाइकिलें रखी हुई थी उनको आग के हवाले कर दिया गया। और तस्वीरें इस तरफ दिखाइए, ये देखिए, ये इस कलेक्ट्रेट परिसर में जो है यहाँ पर ये देखिए, ये तमाम जो मोटरसाइकिल्स रखी हुई थी और ये गाड़ी रखी हुई थी, सरकारी गाड़ी देखिए, ये सरकारी गाड़ी, इसको भी आग के हवाले कर दिया गया है। इसके अलावा आ, आगे ये तस्वीरें दिखाइए, कैमरा पर्सन से कहूँगा ये तस्वीरें दिखाएं। ये देखिए, इसी जो है परिसर में, कलेक्ट्रेट परिसर, एसपी परिसर में ये गाड़ियां रखी थी और प्रदर्शन इतना उग्र किया प्रदर्शनकारियों ने कि इन गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। ये देखिए, पूरी तरह से जाल, ये तमाम जो गाड़ियां हैं ये जलकर खाक हो चुकी हैं और तीन से चार हज़ार की संख्या में प्रदर्शनकारी पहुंचे हुए थे। और ये पूरा जो नज़ारा है ये छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार ज़िले का नज़ारा है। कलेक्ट्रेट परिसर के अंदर प्रदर्शनकारी घुसे। ये देखिए, इस तरह से गाड़ियों को उन्होंने आग के हवाले कर दिया। ये देखिए, सरकारी गाड़ी है, सरकारी गाड़ी को भी उन्होंने आग के हवाले कर दिया। आखिर बड़ी बात यह कि प्रदर्शनकारियों के हौसले इतने उग्र कैसे हो गए कि उन लोगों ने इन तमाम गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया। ये देखिए, इस परिसर में आप देखते जाएंगे तो एक लाइन से लगातार गाड़ियां हैं जिन्हें प्रदर्शनकारियों ने आग के हवाले कर दिया। ये इसके अलावा ये तस्वीरें देखिए, यहाँ पर ये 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 तस्वीरें देखिए, यहाँ पर जो है अधिकारियों की गाड़ी खड़ी हुई थी, जो लोग आए हुए थे उनकी गाड़ी खड़ी हुई थी, लेकिन प्रदर्शनकारी इतने उग्र थे, उनकी मांगें नहीं सुनी जा रही थी, जिसके बाद जो है उन लोगों ने इस तरह से प्रदर्शन किया कि तमाम जो गाड़ियां यहाँ खड़ी थी उनको पहले पथराव किया, पथराव करने के बाद उन पे जो है आग के आग लगा दी, आग के हवाले कर दिया उन गाड़ियों को। ये देखिए, पूरी गाड़ियाँ यहाँ पर लगभग मुझे लगता है कि 20 से 25 जो कार खड़ी थी, फोर व्हीलर्स खड़ी थी, उन पे आग के लगा दिया गया। और इसके अलावा कम से कम 50 मोटरसाइकिल्स, स्कूटी, जो तमाम टू व्हीलर्स थे उन पे आग लगाया गया, बिल्डिंग में तोड़फोड़ किया गया।
दोनों तरफ से जो है काफ़ी प्रदर्शनकारियों के बीच झड़प हुई। फोर्स ने जो है उनको रोकने के लिए बैरिकेटिंग लगाई हुई थी पुलिस ने, लेकिन वो बैरिकेटिंग तोड़कर अंदर पहुंचे। आ, जिस तरह से जो है लगातार पहले आग लगी, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बुलाई गई और अभी भी तस्वीरें आप देख ही रहे थे कि फायर ब्रिगेड की तमाम जो गाड़ियां हैं वो कलेक्ट्रेट परिसर के सेकेंड फ्लोर पे अभी भी कहा जा रहा है कि कुछ आग लगी हुई है। हालांकि वहां जाने की परमिशन नहीं दी जा रही है, लेकिन कलेक्ट्रेट परिसर के बाहर की तस्वीरें ABP NEWS पर आप एक्सक्लूसिव देख सकते हैं कि किस तरह से तमाम गाड़ियों को जो है आग के हवाले कर दिया गया है। और ये जो है एक बड़ी इंटेलिजेंस चूक मानी जा सकती है, क्योंकि पहले से प्रदर्शनकारियों ने बताया था कि वो लोग जो है प्रदर्शन करेंगे, satnami samaj के लोग प्रदर्शन करेंगे। उनकी मांगों पे कहा जा रहा है कि किसी भी तरह का ध्यान नहीं दिया गया, जिसके बाद वो लोग जो है आ, कलेक्ट्रेट पहुंचे और उन लोगों का गुस्सा इतना उग्र था कि आ, पुलिस और satnami samaj के लोगों के बीच जो है आ, बहस हुई। बहस के बाद जो है वो लोग जो है कलेक्ट्रेट परिसर में घुसे और वो लोग किसी की नहीं सुन रहे थे और उन लोगों ने पहले पथराव किया। पथराव करने के बाद जो मोटरसाइकिल्स रखी थी उनमें आगजनी की और मोटरसाइकिल्स के बाद लगातार इस परिसर में जितनी कारें रखी हुई थी उन पर लगातार उन्हें आग के हवाले कर दिया। अलग अलग लोग जो पहुंचे हुए थे उनकी गाड़ियां जला दी गई और तोड़फोड़ किया गया। यहाँ पर आ, ये भी गाड़ी देख सकते हैं, इसमें भी जो है ये देखिए ये गाड़ियों पे तोड़फोड़ किया गया और इसके बाद जो है पीछे से आग लगा दी गई। यहाँ पर लगातार यहाँ पर उग्र प्रदर्शन कई घंटों तक होता रहा। यहाँ पर इनसे बात करते हैं। ये आपकी गाड़ी है क्या सर? आपकी गाड़ी है ये?
हाँ जी।
तो ये कितने टाइम आप यहाँ पे पहुँचे हुए थे?
अ, हम लोग सुबह दस बजे से आए हुए थे।
तो जानकारी थी क्या आपको कि कुछ प्रदर्शन होने वाला है या आप किसी काम से पहुंचे हुए थे?
नहीं, ड्यूटी लगा हुआ था इसमें, ड्यूटी पे आए थे।
अच्छा, तो कितना फोर्स तैनात रहा होगा उसमें?
अब अब एकदम से एग्जैक्ट आइडिया नहीं है, लेकिन फोर्स तो था।
अच्छा, तो इसी जिले में पोस्टेड है आप?
नहीं, मैं गरियाबंद से आया हूँ।
अच्छा, गरियाबंद से।
जी।
मतलब क्या पता था कि प्रदर्शन जो है उग्र होने वाला है इसलिए गरियाबंद से यहाँ बुलाया गया था?
नहीं, अब वो तो बल्ब दिगर जी उसे बुलाता ही है, अलग चीज़ हो गई वो।
हाँ,
अब उग्र था।
तो आप गाड़ी कहाँ यहीं इसी परिसर में खड़ी किए थे?
ये यहीं पे था गाड़ी।
अच्छा, तो आपकी गाड़ी तो जला भी दी गई, ग्लासेस भी फोड़ दिए गए।
हाँ हाँ, तो फोड़ कर कर दिए हैं।
तो आप जब यहाँ पे गाड़ी जला रहे थे उस वक्त आप ड्यूटी में थे?
हाँ, ड्यूटी में था। इधर पीछे तरफ थे।
कितने कितने लोग रहे होंगे लगभग, क्या लग रहा था?
भीड़ तो अच्छी खासी दिख रही थी।
हाँ,
अब उसके बारे में विशेष आइडिया तो नहीं है, लेकिन भीड़ अच्छी थी।
ये देख सकते हैं कि जो यहाँ पे लोग पहुँचे हुए थे उनकी गाड़ियाँ जलाई गई, सरकारी गाड़ियाँ जलाई गई और जो यहाँ पर पुलिस के कर्मचारी पहुँचे हुए थे जिनकी ड्यूटी यहाँ पर लगी हुई थी उनकी भी गाड़ियों को जो है जला दिया गया। यही यहाँ पर देख सकते हैं और तमाम जो गाड़ियाँ हैं ये गाड़ियाँ जो है जला दी गई, ये मोटरसाइकिल जला दी गई, ये कार जला दी गई। कलेक्ट्रेट परिसर में लगातार satnami samaj के लोग पहुंचे, उन्होंने उग्र प्रदर्शन किया और प्रदर्शन के बाद देख सकते हैं कि कलेक्ट्रेट का नज़ारा देखिए कि ये बलौदा बाजार जिले का collector office है, एसपी ऑफिस है। कलेक्टर जिसके ऊपर जिम्मेदारी होती है जिले को संभालने की, एसपी जिसके ऊपर जिम्मेदारी होती है लोगों की सुरक्षा करने की, लेकिन ये तस्वीरें देख के आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा एक प्रशासनिक चूक हुआ है। और ये प्रशासनिक चूक इसलिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर देखिए कि तमाम जो गाड़ियाँ हैं उनको जला दी गया और तमाम जो बाइक है उनको जला दिया गया, जो कलेक्ट्रेट परिसर है उसको जला दिया गया और कलेक्टर एसपी को यहाँ से कहीं ना कहीं निकलना पड़ा सुरक्षा मानकों को ध्यान में रखते हुए। लेकिन ये पूरा जो वाकया है ये कहीं ना कहीं एक गंभीर है। हालांकि पूरे मामले पे जो है सरकार अब सख्त हो गई है और इस घटना के बाद जो है आसपास के लोगों में भी दहशत का माहौल है कि आखिर कैसे ये घटना हो गई, जहां जिले का जो है आला अधिकारी बैठता है, पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी जो होता है जिले का एसपी बैठता है, कलेक्टर बैठता है, वहां आखिर इस तरह की घटना कैसे हो गई। ये तमाम घटना कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है कि आखिर समाज के लोग जो प्रदर्शनकारी थे वो यहाँ पर पहुंचे कैसे और इतनी बड़ी आखिर घटना कलेक्ट्रेट परिसर के अंदर कैसे हो गई। कैमरा पर्सन होरीलाल के साथ जयप्रकाश त्रिपाठी, ABP NEWS, बलौदा बाजार।